मैं आशीक आप सभी का एकबार फिर से स्वाकत करता हूँ एक नए वीडियो में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं नागडिकता संमंधित आप विदिशी नागडिक होने के बहुत दोस्तों got 했 दोस्तों ऑदिश वहीत Naam वह उतना किलियर नहीं हो पाया था तो मैं इस एडिटिंग के दौरान वाइस ओबर दे रहा हूं आपको लिप सिंग में थोड़ा सा दिक्कत होड़ा होगा लेकिन आप वाइस को सुनिया आपको जानकारी भरपूर मिलेगा ठीक है शुरू करते हैं इस वीडियो को तो जैसा कि एक बेक्ति किसी दो देश का नागरिक नहीं बन सकता है क्यूं क्यूंकि इसके लिए कोई भी रूल नहीं बना हुआ है कि आप एक ही नागरिक हो और दो देश का नागरिकता आपके पास हो तो ऐसे में आपको क्या करना होगा आप जिस देश के नागृक थे उस देश का identity से सम्मद्ध, जो भी document होगे उसको त्याग करना होगा तभी जा के आप न Italia के नागृक बन सकेंगे तो नागृक्ता त्याग कैसे करेंगे पहले वाले का ऐसा तो नहीं है कि आप जाए और घर पर फेक के चले आए आप अपने पहले पुराने वाले गाउं में जाकर के नागरिक्ता जो भी डॉकुमेंट है आपके पास वोटर आईडी वया जो भी है आप इसको डैरेक्ट नहीं फेक सकते हैं तो इसके लिए एक लीगल प्रोसेस क्या है जैसा कि मैं भारतिये लोगों को बता रहा हूँ भारत के लोगों को क्या करना होगा नागरिक्ता लेने के लिए ठीक है आपके पास जो भी डॉकुमेंट है डॉकुमेंट में जैसी कि वोटर आईडी काड होगा पासपोर्ट होगा ड्राइवी लाइसेंस होगा आधार काड होगा जो भी डॉकुमेंट है सब ओरिजनल डॉकुमेंट लेके आना है आपको और लेके आने के बाद में आपको इंडियन एमबेसी में जाना है और इंड लव करने के लिए आपको जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आपको इंडियन निशनालिटी के पासपोर्ड या वोटर आईडी कार्ड ये ओरिजिनल लेके आने हैं और दो पासपोर्ड साइज के होटो लेकर के आने होंगे इसके बाद अगला स्टेप आप उसके बाद आप को दो गवाह लाने होंगे दुनों गवाहों का आईडी जरूरी है ये दो गवाह भारतिये होने चाहिए या नेपाली नागडिक होने चाहिए ये मुझे नहीं पता आप काउंटर पे जा करके इसके बारे में पूछ सकते हैं उसके बाद आपको डोकुमेंट जब नागडिक्ता को त्याग करना चाह रहे हैं ठीक है आपको ये तीन काम करने हैं तीन काम होने के बाद में आपको लगवक 15 साल तक वेट करना होगा 15 साल वेट करने के बाद में एमबेसी के द्वारा जो एक डोकुमेंट दिया जाएगा आपको वो नजदिकी वड़ा के कार ठीक है नेपाली नागरिकता मिलने के बाद में आपको आम नेपाली नागरिक की तरह आप यहां पर मतदान और जो भी मतलब घर जगा और जो भी कारवार करना चाहते हैं वो कर सकते हैं यह तो हो गया पहला रूल अब अगला रूल की तरह हम बढ़ते हैं तो अगला रूल मे नेपाल के किसी हॉस्पिटल में जन्म ले रहे हैं नेपाल के किसी हॉस्पिटल में जन्म लेने के पस्चाथ आपको एक बर्थ सर्टिपिकेट दिया जाता है उस बर्थ सर्टिपिकेट को आप अपने नजदी की वाड़ ओपिस में ले जा करके वड़ा कर्याले में ले जाकर commit करेंगे submit करने के लिए आपको बच्चे का माता-पिता का जो document लएगा Indian embassy का जो card लएगा वो card का photo copy और बच्चे का photo और यह लगेगा आप इसके लिए बेहतर जानकारी के लिए अपने नजधी की वड़ के कारियाले में जा सकते जब आपका रेजिटेशन आपके बच्चे का रेजिटेशन हो जाएगा तो उसे सोरा साल में एक और फॉर्म भरना होगा उस फॉर्म भरने के बाद में सोरा साल में जो फॉर्म भरेंगे उस फॉर्म को भरने के बाद में 18 साल जब पूरा होगा तब उसे नेपाली नागरिधा मिल जाएगा ये हो गया दूसरा प्रोसेस अब तीसरा प्रोसेस की बारे में हम बात करते हैं तो तीसरा प्रोसेस मतलब मैंने फेस्बुक पर पढ़ा था कि ये लौ आने वाला है ये नियम आने वाला है ये कानून पास होने वाला है लेकिन पास हुआ की नहीं हुआ मुझे इसके बारे मे कोई जनकारी अभी ओफिसियली नहीं मिला है मैंने नेपाल गौवर्मेंट के ओफिसियली वेबसाइट पर भी देखा है इसके बारे में मुझे कुछ खास जनकारी नहीं मिला है तो तीसरे लौ की बारे में हम बात करते हैं तो आप किसी बिदेशी महिला से किसी बिदेशी महिला से साधी करकर नेपाल में लेकर के आते हैं तो उस महिला को साथ साल के बाद नेपाली नागरिकता मिल जाएगा साथ साल कंटिनियू रहना है साथ साल में उसे नेपाली नागरिकता मिल जाएगा ये होगा लड़की के हक में लड़के की हग की बात करें तो यदि बिदेशी लड़का कोई नेपाल की लड़की से साधी करता है तो उस दवरान उसको कंटिन्यू 15 साल तक नेपाल में रहना होगा 15 साल के बाद ही उसे नेपाली नागरिकता मिलेगा इससे भी मतलब आप नेपाली आम नेपाली नागरिक के तरह आप भी यहाँ पर अपना काम कर सकते हैं मतदान का अधिकार भी मिल जाएगा 2019 में मैंने पड़ा था 2021 सायद आभी गया वह विजो उतना जनकारी नहीं है इसके बारे में आप आपको मैं नेपाल गोवेंट के ओपीसियल वेबसाइट्स जो है और नागरिक्ता सम्मदि जो भी एक्ट है जो भी कानून है इस सबका लिंक मैं डिस्क्रिक्शन में दे आपको इंफर्मेशन चाहिए होगा वहां से आपको मिल जाएगा तो आज के लिए इतना ही मैंने आपको तीन कंडिशन बता दिये तीन कंडिशन में ही आप नेपाली नगरिक्ता को प्लैम कर सकते हैं पहला होगी आप बाइदवर्थ आपका बच्चा अगर कोई नेपाल म होता है उसको अपने नजदी के वड़ा करेयाल में लेके जाना है वहां आपका काम बन जागा दूसरा आपको कंडिनिवसली 15 साल रहना है और उस रहने के दौरान आप कुझी इस देश के हैं वहां के आइडेंटिटी से रिलेटर जो भी डॉकुमेंट है उसको त्याग कर करेंगे आपको इंडियन एंभेसी में जाना है अगर भर्ती नाग्रिक आतो अगर बाहर के कोई नाग्रिक है तो आप उसे संबनित एंभेसी में जा सकते हैं उसको त्यांख करना होगा आपसे हो 15 साल कनीनिव ञते हैं तो आपका का म हो जाए गर공 तीसरा अगर लो के बारे में आप डीपली जाना चाहते हैं तो नीचे में डिस्क्रिशन में नेपाल गोवरेंट का लिंक दे दूंगा वहां से आप चेक आउट कर सकते हैं ठीक है आज के लिए इतना ही यदि आपको वीडियो पसंद आया हो यह इनफोरेशन पसंद आया हो तो एक लाइक कर दीजेगा पसंद नहीं है हो तो डिस्लाइक कर दीजेगा अगर आपको कुछ पूछना है इससे रिलेटेड या बिजनस से रिलेटेड की बिजनस कैसे स्टाट अप करना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आप अकनी कुश्चन बोर सकते हैं मैं उसका जवाब देने के लिए दयार रहूँगा मैं खुछी कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द आपका उस टोपिक मैं कवर कर पाऊं ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए जैगी